वेलकम टू मा चैनल और मा जैनल आज हम आपके पाठ्थे पुस्तक हिंदी बितान क्लास फिप्थ चाप्टर त्री चाप्टर का नेम सुभा इस पाठ के हम मोहावरे और प्रस्न उतर के बारे में पढ़ेंगे और समझने की कोशिश करेंगे तो छेलिए शुरुआत करते हैं बहुत प्यारा होना, हाद बटाना, काम में मदद कनना, पीट थप थपाना, शावासी देना तो चलिए अब शुरुआत करते हैं मौकिक से इन प्रस्नों के उतर दे खो, रेश्मा को घर की सफाई में नहीं लगाया गया उतर, रेश्मा को घर की सफाई में नहीं लगाया गया क्यूंकि पोलिय के कारण उसकी दोनों टांगे बेजान हो गई थी खो, रेश्मा ने गोलु को क्यूं धका मारा उतर, रेश्मा ने गोलु को जलती हुए पटाकों से बचाने के लिए धका मारा गो, मारेश्मा के गिनने से डर क्यूं गई उतर, मारेश्मा के गिनने से डर गई की कहीं उसे चोट ना लग गई हो चलिए अब लिखित देखते हैं पाट से को, सुभा से घर के सभी लोग सफाई क्यूं कर रहे थे उत्तर, तिहार समीप था, इसलिए सुबह से सभी लोग घर की सफाई कर रहे थे ख़ू, रेश्मा को घर की सफाई में क्यूं नहीं लगाया गया क्यूंकि पोलियो के कारण उसकी दोनों टांगों बेजान हो गई थी ग, रेश्मा ने अपनी मा के काम में किस तरह मदद की? उतर, रेश्मा ने रसेई घर के डबो पर लेबर लगा कर तथा बजार से सामान लाकर मा की मदद की गह, माने रेश्मा को बजार क्यूं भेजा? उत्तर, कई और सामान नहीं आ सका था, इसलिए माने रेश्मा को बजार भेजा गह, रेश्माने गुलुक को धक्का क्यूं मारा? उत्तर, रेश्माने गुलुक को जलते हुए पटाकों से बचाने के लिए धक्का मारा दूसरा बाक्यों की सही अत पर राइट का निशान लगाओ को दिवाली अंधेरे पर उजाली की जीत का तिवहार है सही उतर है सचाई की हमेशा जीत होती है खो उसकी हर सुभा एक नई सुभा होती है सही उतर है उसके जीवन में हर रोज कोई ना कोई नई घटना घटती है तो चलिए अब देखते हैं पाड से आगे यानी पाड के बाहने क दिवाली का तिवहार राम के अयवधा लोटने के खुशी में मनाया जाता है पता करके लिखो की ये तिवहार कब और क्यूं मनाया जाता है चलिए तिवहार कब और क्यूं पहले होली मार्च नई फसल आने की खुशी में क्रिस्मास 25 दिसंबर इसा मसी का जनम दिन इद मार्च हजरत मोहमत का जनम दिन बैसा की 13 एपरल नए अनाज की खुशी में पॉंगल 14 एपरल नए बर्स की शुरुवात खौ रेश्मा के दोनों पैर घुटनों से नीचे बेजान थे उसे कौन-कौन से काम करने में परिशानी होती होगी इन बैक्तियों की परिशानी के बारे में अनुमा लगाओ मैंने एक चार्ट बनाया है इसे आप देख लीजेगा दिखिए इस तरह से हमने चार्ट दिया है दूसी की साबसे हम करेंगा अंक बैक्तिगत काम में परिशानी पहला जो देख नहीं सकता आने जाने में परिशानी चीजों को देख ना सकना पढ़ने में बाधा दूसरा जो बोल नहीं सकते अपने बात समझने में परिशानी तीसरा जो सुन नहीं सकते दूसरों की बात समझने में तथा सुनने में परिशानी चोथा जो बोल सुन नहीं सकते भासा सिखने में बात को समझाने समझने में परिशानी गव यदि आपके कक्स्या में रेश्मा की तरह कोई बच्चा ताखिल हो तो आप पहला किन किन बातों के ध्यान रखोगे उतर उसकी बैटने की जगा को आरामधाइक बनाएंगे दूसरा किस तरह उसकी सहायता करेंगे उतर पुस्तर काले से पुस्तर के लाने तथा अन्य तरीकों से उसकी सामगरी उठाने में सहायता करेंगे तीसरा बिद्याले में क्या परिवतन करना चाहेंगे उत्तर बिद्याले में कुछ जगा पर रैंप का प्रभंद करवाएंगे चौथा बाकी बच्चों को क्या सला देंगे उत्तर बाकी बच्चों को सला देंगे कि उसकी हर संभव सायता करे उसे तंग ना करे और ना ही उसका मजाक उड़ाएं तो चलिए अब शुरूरात करते हीं बातों बातों में पहला दिवाली पर आपके परिवार में क्या-क्या विशेश तयारी की जाती है उतर दिवाली पर अपने परिवार की तयारी सफाई सजावर पक्वान बनता है सफाई इस भव्य त्वहर की तयारी लोगों के द्वारा अपने घरों और काज्यलों की सफाई के साथ बहुत पहले से ही शुरू हो जाती है। फिर वे अपने स्तानों को फूल दिये रोश्णी और रंगोली से सजाते हैं। भारत में अन्य सभी त्वहर की तरह दिवाली में भी सफाई का एक आवस्यक भूमी का निभाता है। बेचने के लिए कुछ चीजों का घर से बाहर करना बहुत जरूरी है। सजावड़ दिवाली के लिए जगा का तूरंत रोशन करने का इत्वरिक तरीका है अपने मुख के द्वार को सजाना। फेरी लाइट का प्रएक करें या गेंद के फूलों और आम के पत्तों के साथ पारंपरिक जाएं। इसे दियों, रगोली और यहां तक की तेरती मेंबोतियों के साथ भी भव्य बनाए। पकवान नारियल के लडू बहुती लजीज डेजर्ट रेसिपी है जो पूरी इंडिया में खाजी लोकोप्रिया है। इस आसान रेसिपी को आपको दिवाली के मौके पर बनाकर अपने परिवार और दोस्तों का दिल जीश सकते हैं। दही पपड़ी चाट एक लोकोप्रिया नौत इंडियन स्टीट फूड है। यह स्वादिश्ट और जटपड बनने वाला स्नाक्स रेसिपी है। इस चटपड़ी रेसिपी की सबसे अच्छी बात है कि इसकी एक बाइट में ही आपको कई फ्लेवर का टेस्ट मिल जाता है। दूसरा क्या दिवाली पर पठाके चुड़ाने चाहिए। क्यूं नहीं आपके बिद्याले में आपको पठाके के बारे में क्या जिवनी दी जाती है। आप कोई भी एक पोश्टर बनाकर कक्या में टांगे में इस बिशेय पर ये पोश्टर बनाया है। आगे देख लीजिए। तो चलिए शुरुत करते ही तीसरा किसी ऐसी घटना का वन्नर करो जब आपको किसी ने बचाया हो या आपने किसी की सायता की हो। बच्चे किसी खत्रे से बचने बचाने का अनुवा संक्खिप में लिखिए। उत्तर हाँ मैंने एक अनाद बच्चों की मदद की उसके पालन पोशन में मदद की है। गरीब के कारण वे विद्याले नहीं जा सकता था। मैंने उसकी मदद करने का ठान लिया। उसे एक बिद्याल में दाखिला दिलवाया तथा पुस्तके कौपी तथा कलम उपलब्द करवाया। आज वे लड़का काफी खुशे और अच्छी बढ़ाई कर रहा है। अभी चलिए भाशा में। पहले नीचे दिएगे बाक्यों का बचन बदलो। क. चिराग जाला उतार रहा था। बच्चोंने मिठाईया खाई। ग. दिया जगमगा रहा था। ग. राधाने डिब्बा उठाया। अंड. में तो लड़ु खाऊंगा। हम तो लड़ु खाएंगे। दूसरा, नय सब्द बनाऊ। दो सब्द उन्होंने दे दिया है, बाकी सब्द हम बनाएंगे। जैसे, भुला प्लस अकड, भुलकड। घट प्लस इया, घटिया। लिक प्लस आवट, लिखावट। बिक प्लस आउ, बिकाउ। खेल प्लस आना, खेलोना। बे प्लस जान, बे जान। बे प्लस बस, बेवश। नी प्लस बंध, निभंध। अनु प्लस करण, अनु करण। उप प्लस मंत्री, उप मंत्री। तीसरा, ये गे सब्द में ब्याक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववक्ष सग्यान छाट कर सही जगय पर लिखिए। जैसे कुछ सब्द दिये हैं जैसे बुराई, रेश्मा, पठाके, गोलू, कुर्सी, सत्य, आयवध्या, अच्छाई, फुलजड़ी। यहां पर एक टेबूल बनाया है उसी हिसाब से मैंने भी टेबूल बनाया है जो की तीन टेबूल है एक ब्याक्तिवाचक सग्या, जातिवाचक सग्या, और भाववाचक सग्या पहले हम ब्याक्तिवाचक सग्या में कौन-कौन से आएंगे देख लेते हैं ब्यक्ति पचक सग्या में रेश्मा, अयोध्या, इद, बीहु, फुलजडी, अनार जाती पचक सग्या में आएंगे पठाके दिये भावचक सग्या में आएंगे अच्छाई, सत्य, कमी, इरादे तो चलिए अब देखते हैं पोर्थ नंबर नीचे दिये गए भावचक सग्या से विशलर्शन बना कर लिखिए बुराई, बुरा, परिश्रम, परिश्रमी, अच्छाई, अच्छा, उच्छक ता उच्छक पांचवा, दिये गए सब्दों की तरह तीन-तीन सब्द लिखे यह रो की और यह उसके मात्रा हैं और यह इसके किस तरह से रो को हम दूसरे अंदास में प्रस्तत कर सकते हैं तो पहले रो का देख लेते हैं कुर्शी, बर्तन, सागर, भारत, रेश्मा दूसरे रो का वर्शा, आश्रिबाद, सूरिय, फुर्ति, निर्भर इस तरह से भी हम रौ का इस्तमाल कर सकते हैं तिसरा प्रकास, ग्राम, समुद्र, प्रसन्न, उम्र ट्रक, राष्टिय, ड्रामा, ड्राइवर, ट्रेन इस तरह से हम रौ का भी अलग रूप से इस्तमाल कर सकते हैं छटा, सही मुआबरे से खालिस्तान भरो पहले कौन कौन सा मुहाबरे दिये देख ले दें पीट थपतवाई आंखो का तारा चक्के छुडाना कान खड़े होना घी के दिये जलाना नौदो ग्यारा होना कान पकाना क सर सराट की आवाज सुनते ही राखी के कान खड़े हो गए मोनिका ने अपने माता पता की आंखो का तारा है कानती कारियों ने अंग्रेजी सेना के छक्के छुडा दिये जब रेश्मा चित्रकला पक्तियोगिता में प्रत्थम आई तो घर में भी के दिये जलाए गए अंड़ उफ नीरा की गपे सुनते सुनते मेरे कान पक गए है चो मा ने सफाई करने के लिए कहा तो मेरे सारे बचे नो दो ग्यारा हो गए चो गिलू ने कुते की जान बचाई तो सब ने उसकी पीट थपतवाई यह किस तरह से सजाएंगे दिये गए है उस बीदी के अंजार आप अपने घर में एक दिया लाइए और उसे डेकरेट करके मेरे कॉमेंट बक्स में उसकी फोटो जरूर अपलोड करना ठीक है बचो इसी के साथ इस पार्ट का कोश्रीन अंसर ग्रामार समात हुआ नेक्स नई पार्ट के साथ फिर से मैं आप सब पिर साथ मुलाकत करूगी थैंक यू